Hello नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel super dream Jay में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ Science ke most important one liner question answer, जो दोस्तों ऑल एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। दोस्तों one liner question answer series का यह पार्ट नंबर 57 है। इससे पहले सभी पार्ट मैंने अपलोड कर दिए, अगर आपने नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्ले लिस्ट की लिंक दे दी है, वहाँ से जाके आप सभी वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे हमारी नई वीडियो के सबसे पहले आपको मिल सके। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको एक लाइक करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, वायुयान के टायरों में हवा भरने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? वायुयान के टायरों में हवा भरने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो किसका किया जाता है दोस्तों? हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, जो वायुयान के टायर होते हैं उसमें हीलियम गैस भरी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है दोस्तों, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो क्या है दोस्तों? मर्क्यूरिक सल्फाइड। ठीक है दोस्तों, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? मर्क्यूरिक सल्फाइड सिंदूर का रासायनिक नाम है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है क्लोरोफिल में किस धातु के आयन उपस्थित रहते हैं? क्लोरोफिल में किस धातु के आयन उपस्थित रहते हैं? तो मैग्नीशियम धातु के आयन उपस्थित रहते हैं। किसके दोस्तों? मैग्नीशियम धातु के आयन उपस्थित रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है वाइन मीन्स शराब के उपस्थित रहता है। इसमें दोस्तों पूछा गया है शराब में उपस्थित रहता है तो क्या उपस्थित रहता है? एथिल एल्कोहल उपस्थित रहता है। ठीक है दोस्तों, वाइन में एथिल अल्कोहल उपस्थित रहता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है सोना का रासायनिक प्रतीक क्या होता है? सोना का रासायनिक प्रतीक क्या होता है? तो क्या होता है दोस्तों? AU होता है। सोना का रासायनिक प्रतीक AU होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या होता है? रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या होता है? तो सुक्रोज होता है। क्या दोस्तों? सुक्रोज होता है। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या होता है? सुक्रोज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है बर्फ के साथ नमक को मिलाने पर इसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? बर्फ के साथ नमक को मिलाने पर इसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? बर्फ का गलनांक कम हो जाता है। क्या होता है दोस्तों? बर्फ का गलनांक कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है भार के अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का क्या अनुपात होता है? भार के अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात होता है तो कितना होता है दोस्तों? वन रेशियो एट होता है, एक अनुपात आठ का अनुपात होता है।
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया दांतों व हड्डियों में उपस्थित रहता है। दांतों व हड्डियों में उपस्थित रहता है तो कैल्शियम फास्फेट उपस्थित रहता है। क्या दोस्तों? कैल्शियम फास्फेट दांतों व हड्डियों में उपस्थित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, चमकीले विद्युत विज्ञापनों में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? चमकीले विद्युत विज्ञापनों में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो किसका किया जाता है? नियॉन गैस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, नियॉन गैस का प्रयोग किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, शिक्षा किस धातु का बना होता है? इसमें दोस्तों पूछा गया है शिक्षा किस धातु का बना होता है, तो किसका बना होता है दोस्तों? तांबा तथा टिन का बना होता है। किसका दोस्तों? तो तांबा व टिन का बना होता है, जिसमें तांबा पाया जाता है 88% एंड टिन पाया जाता है 12%। कितना दोस्तों? तांबा पाया जाता है 88% और टिन पाया जाता है 12%। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर सेलों के निर्माण में प्रयुक्त होता है। सौर सेलों के निर्माण में प्रयुक्त होता है तो क्या दोस्तों प्रयुक्त होता है? सीजियम प्रयुक्त होता है। सौर सेलों के निर्माण में सीजियम का प्रयुक्त होता है, सीजियम का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लोहे के चादरों पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? लोहे के चादरों पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं दोस्तों? गैल्वेनीकरण कहते हैं। लोहे की चादरों पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को गैल्वेनीकरण कहते हैं। क्या दोस्तों? गैल्वेनीकरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जर्मन सिल्वर किसका मिश्रण है? जर्मन सिल्वर किसका मिश्रण होता है? तो किसका दोस्तों? जस्ता तथा निकिल का। जर्मन सिल्वर जस्ता तथा निकिल का मिश्रण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है, गन्ने की चीनी किनके संयोग से बनी होती है? गन्ने की चीनी किनके संयोग से बनी होती है? तो किसके संयोग से बनी होती है? ग्लूकोज और फ्रक्टोज के संयोग से बनी होती है। गन्ने की चीनी ग्लूकोज और फ्रक्टोज के संयोग से बनी होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है, किस पदार्थ का प्रयोग मशीनों के स्नेहक ल्यूब्रिकेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है? किस पदार्थ का प्रयोग मशीनों में स्नेहक ल्यूब्रिकेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है? ग्रेफाइट के। ठीक है दोस्तों, ग्रेफाइट पदार्थ का प्रयोग मशीनों में स्नेहक ल्यूब्रिकेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है, किस खनिज को बेवकूफ़ों का सोना फूल्स गोल्ड के नाम से जाना जाता है? किस खनिज को बेवकूफ़ों का सोना फूल्स गोल्ड के नाम से जाना जाता है? तो आयरन पायराइट या आयरन सल्फाइट को। किसको दोस्तों? आयरन पायराइट या आयरन सल्फाइट को फूल्स गोल्ड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हवाई जहाज को बनाने में किस फाइबर का प्रयोग किया जाता है? हवाई जहाज को बनाने में कौन सा फाइबर का प्रयोग किया जाता है? तो कौन सा दोस्तों फाइबर होता है? कार्बन फाइबर का प्रयोग किया जाता है। हवाई जहाज को बनाने में कार्बन फाइबर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करा दिए हैं। तो दोस्तों आपको बताना है आज का वीडियो आपको कैसा लगा। आई होप ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों अगर आपको कोई कमेंट है, सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए, उसका रिप्लाई मैं जरूर दूंगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।